जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ABC coaching YouTube channel में। jac board की तरफ से फाइनली जो है आप सभी का परीक्षा तिथि जारी कर दी गई है, जो कि इस वीडियो में संक्षेप में आप लोगों को बताने वाला हूं कि कब से आप लोगों की परीक्षा होगी और कब तक लिया जाएगा। और दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, जितने भी छात्र सोच रहे थे कि हम एग्जाम को लेकर तैयारी शुरू करेंगे शुरू करेंगे तो दोस्तों फाइनली जो है डेट आ चुका है। अब आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं है। अब एग्जाम्स को लेकर जो आप पूरी तरह से गंभीर हो जाइए और इसकी तैयारी अच्छे से आप लोग जो है बेहतर तरीके से कीजिए, ताकि इस बार भी आप अच्छे नंबर ला पाएँ। तो देखिए दोस्तों, अपडेट इस प्रकार आप हमारी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि jac board की तरफ से जारी की गई है कि मैट्रिक और इंटर की बोर्ड परीक्षा चौदह मार्च से संभावित, यानी दोस्तों आप लोगों की जो परीक्षा होगी वो चौदह मार्च से जो है शुरू होने वाली है। जैसे कि आप सभी को पता था कि आठ मार्च को होली है और होली के बाद ही परीक्षा होगी। तो देखिए फाइनली यहाँ पे डेट भी जारी कर दिया गया है कि चौदह मार्च से आप लोगों की जो है मैट्रिक इंटर की परीक्षा होने वाली है। देखिए दोस्तों, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है इस बार जो है परीक्षा जो होगी वो किस प्रकार लिया जाएगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि परीक्षा पूरे सिलेबस से आप लोगों को दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिखा है कि दो साल बाद मैट्रिक और इंटरमीडिएट के पूरे सिलेबस की परीक्षा एक साथ होगी। पूरे सिलेबस से ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी दोस्तों आपका जो पूरा का पूरा जो सिलेबस है, ठीक है, पूरा जो आपका यहाँ पे सिलेबस जो है हंड्रेड परसेंट का, उसमें से जो है जितने भी चैप्टर आते हैं सभी चैप्टर से आपका ऑब्जेक्टिव भी रहेगा और सभी चैप्टर से आपका सब्जेक्टिव भी प्रश्न पूछे जाएंगे। आगे देखिए तो यहाँ पे लिखा है कि दो हज़ार बाईस में आयोजित परीक्षा में पचहत्तर फीसदी सिलेबस में से आधे से ऑब्जेक्टिव प्रश्न और बचे हुए आधे सिलेबस से जो है सब्जेक्टिव प्रश्न पूछे गए थे। लेकिन इस बार जो है आपके पास सिलेबस बहुत बड़ा है और सिलेबस को कवर करने के लिए अभी से अभी जो है आप लोग जो है तैयारी में लग जाइए। ऑब्जेक्टिव भी और सब्जेक्टिव दोनों में आप लोगों को हमारे चैनल के माध्यम से लगातार जो है वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूं। अगर आप हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज्वाइन बटन को भी दबाकर आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ताकि लगातार जो है आप लोगों का जो है पी डी एफ भी आप लोगों को मिल सके, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, आगे यहाँ पे देखिए लिखा है रांची हिंदुस्तान ब्यूरो की ओर से ये जो अपडेट जारी की गई है कि झारखंड में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा होली के बाद होनी है। तेरह मार्च या चौदह मार्च से परीक्षाएं शुरू हो सकती है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने परीक्षा लेने की संभावित तिथि लगभग जो है तय कर ली है, ठीक है। देखिए आपका एग्जाम डेट जो है पूरी तरह से तय हो चुका है। अब इसके लिए आप लोग जो है गंभीर हो जाइए। आगे देखिए लिखा है कि जैक के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने स्पष्ट किया कि शिक्षा विभाग के निर्देश के अनुसार मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं होली के बाद होगी। होली में परीक्षार्थी शिक्षक त्यौहार मनाने अपने घर जाते हैं, जिससे होली के बाद परीक्षा शुरू करने में कुछ दिन का अंतराल आवश्यक है। देखिए यहाँ पे दिया गया है, देखिए जैसे कि आप सभी को पता है कि आठ मार्च को क्या है, होली है, और होली के बाद जो है लगभग एक सप्ताह जो है यहाँ पे जो है गिफ्ट का आप लोगों के पास टाइम रहेगा। उसके बाद आप लोगों की जो है परीक्षा शुरू होने वाली है। देखिए यहाँ पे लिखा है कि जिसमें जो है होली के बाद परीक्षा शुरू करने में कुछ दिनों का अंतराल आवश्यक है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं मार्च अप्रैल तक जो है होगी। यानी दोस्तों आप लोगों का जो है चौदह मार्च से अगर परीक्षा शुरू होती है तो यह जो है अप्रैल तक आप लोगों का चलने वाली है, जबकि इसके प्रैक्टिकल और आंतरिक मूल्यांकन फरवरी में ही लिए जाएंगे। यानी दोस्तों आपका जो है फरवरी मंथ में, यानी कि नेक्स्ट मंथ में जो है आप लोगों का प्रैक्टिकल भी हो जाएगा और आपका आंतरिक मूल्यांकन भी आप लोगों का लिया जाएगा। और आगे लिखा है कि उन्होंने कहा है कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएं पूरे सिलेबस में ली जाएगी। पचास फीसदी प्रश्न जो है ऑब्जेक्टिव होंगे जिसका जवाब ओ एम आर शीट पर देना होगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि पैटर्न किस प्रकार है और आपका जो नया पैटर्न जारी हुआ ना उसके पैटर्न के आधार पर जो आप लोगों को अच्छे से तैयारी करनी है। और लगातार जो है मैं कह रहा हूँ कि चैप्टर वाइज जो है ऑब्जेक्टिव और चैप्टर वाइज जो है आपका सब्जेक्टिव तैयार होना चाहिए, क्योंकि इस बार ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों है लेकिन पूरे के पूरे सिलेबस से पूछे जाएंगे। और दोस्तों अब जो है आप लोग तैयार हो जाइए, अब कोताही मत कीजिए कि आप लोग कहते हैं कि हम तैयारी करेंगे करेंगे और इसी के चलते जो है आप लोग जो है ढिलाई कर देते हैं। तो आप ढिलाई मत कीजिए, आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं है। परीक्षा की तिथि जारी हो चुकी है, चौदह मार्च से आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। अब मात्र जो है एक से दो से ढाई महीना जो है आप लोगों के पास समय बचा हुआ है। अब दो से ढाई महीने में ही आप लोगों को जो है परिपूर्ण जो है पूरी तरह से एकदम धाकड़ तरीके जो है तैयारी करनी है, ताकि इस बार भी आप बोर्ड की परीक्षा में नब्बे फीसदी जो है मार्क्स जो है उठा पाएँ और आप जो है इस बार भी टॉपर बन पाएँ। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप अपनी बोर्ड एग्जाम की तैयारी और इसी प्रकार की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे।